क्या आप भी अपने फ़ोन के ऐप्स ओपनिंग एंड क्लोजिंग के एनिमेशन को ना देख के काफ़ी ज़्यादा इरिटेट होते हैं और आप भी सोच रहे हो कि भाई इसे कैसे इनेबल किया जाए ताकि हम फुल एनिमेशन का बेनिफिट ले पाएँ अपने किसी भी Redmi device के अंदर? तो आज के वीडियो को पूरा कंप्लीट वॉच करिएगा क्योंकि आज का वीडियो इसी के ऊपर है और मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे अपने ऐप्स के ओपनिंग एंड क्लोजिंग के एनिमेशन को है जो यहाँ पे एक्टिवेट कर सकते हो किसी भी Redmi device के अंदर। मेथड सेम होने वाला है, फाइलें सेम लगने वाली है, तो टेंशन मत लेना कि आप पे काम करेगा या नहीं। लेकिन ये जो मेथड मैं आपको बताऊंगा ना, पोको डिवाइसेज के ऊपर टेस्ट किया हुआ नहीं है, तो आप ट्राई कर लेना, मैं भी काम कर जाए तो काफ़ी अच्छी बात है, आप कमेंट करके भी बताना। लेकिन भाई मुझे जहाँ तक पता है कि आपके पोको के डिवाइसेज पे ये ऐप्स ओपनिंग एंड क्लोजिंग का एनिमेशन आपको काम करता हुआ नहीं देखने को मिलेगा। जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो अच्छे से ये काम कर रहा है। और ये तो भाई यहाँ पे बाय डिफॉल्ट मिल जाता है क्योंकि मैं यहाँ पे यूज कर रहा हूँ हमारा Mi 11X जिसमें ऐप्स ओपनिंग वगैरह काफ़ी अच्छे तरीके से काम करते हैं। बट जितने भी एंट्री लेवल या मिड डिवाइसेज है ना, उनमें हमें ऐप्स ओपनिंग एंड क्लोजिंग का कोई भी एनिमेशन देखने को नहीं मिलता। जैसे कि आप यहाँ पे देख पाओगे, मैं अगर ओपन करता हूँ और क्लोज करता हूँ कोई भी एनिमेशन दिखाई नहीं दे रहा है, बस डायरेक्ट ओपन हो जाता है और क्लोज हो जाता है, तो इसमें कोई भी एनिमेशन नहीं है। लेकिन इसमें कैसे एक्टिवेट करना है वो मैं आपको बताऊंगा और आप उन सभी डिवाइसेस पे ट्राई कर लेना जो कि Redmi के हैं और जिन पे एनिमेशन देखने को नहीं मिल रहा। फिलहाल ये जो मेथड मैं आपको बताने वाला हूँ ना, अपने Redmi के Note 11 के ऊपर जो चेक करके मैं आपको दिखाऊंगा, क्योंकि यहाँ पे एनिमेशन नहीं रहता है, बाकी अदर डिवाइसेज में भी नहीं रहेगा, तो उसमें भी सेम फाइल आप ट्राई कर लेना और मेथड ट्राई कर लेना। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और पसंद आता है तो लाइक करेगा और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। सबसे पहले आपके पास जो भी डिवाइस है जिसके अंदर आपको ऐप्स ओपनिंग एंड क्लोजिंग का एनिमेशन देखने को नहीं मिल रहा है, उसका बूट लोडर आपका अनलॉक होना चाहिए, ये कंपलसरी है फर्स्ट कंडीशन। और सेकंड कंडीशन है कि आपका फ़ोन जो भी है उसे आपको सबसे पहले रूट करना होगा। अगर आपको पता नहीं कि भाई रूट कैसे किया जाता है या फिर बूट लोडर कैसे अनलॉक किया जाता है, तो उसके ऊपर मैंने ऑलरेडी वीडियो दे रखा है, आप मेरा न्यू यूजर्स प्लेलिस्ट चेक कर लेना, आपको वीडियो मिल जाएगा। जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो ऐप्स ओपनिंग एंड क्लोजिंग का कोई भी एनिमेशन आपको दिखाई नहीं दे रहा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने रूट कर रखा है। उसके बाद आपको मैजिक्स को ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे मॉड्यूल का सेशन मिलेगा, यहाँ पे जाना है, इंस्टॉल फ्रॉम स्टोरेज पे क्लिक कर देना है और जो फाइल आपने डिस्क्रिप्शन से DOWNLOAD किया है ना उसे आप इंटरनल में रख लेना। उसके बाद आपको यहाँ पे ब्राउज करना है, जो कि आपको देखने को मिलता है lucifer animations, इसे सेलेक्ट करना है और थोड़ा सा वेट करना है, कुछ ही सेकंड में आपका जो फ़ोन के अंदर फ्लैश हो जाएगा। जैसे ही कंप्लीट फ्लैश होता है रिबूट का ऑप्शन देखने को मिलेगा, आप इसे रिबूट कर देना। तो यहाँ पे हमारा फ़ोन है जो रिबूट हो चुका है। और वापस मैं आपको दिखाता हूँ कि मॉड्यूल हमारा इंस्टॉल्ड हुआ या नहीं। यहाँ पे मैजिक्स को ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद यहाँ पे आएंगे तो आप देखते हो मॉड्यूल यहाँ पे है जो हमारा एक्टिव हो चुका है। अब उसके बाद मैं ऐप्स को ओपन एंड क्लोज करूंगा तो आप देख पा रहे हो यहाँ पे ओपनिंग एंड क्लोजिंग आपको एनिमेशन देखने को मिल रहा है। चाहे मैं कोई सा भी ओपन करूँ, एप्लीकेशन सेटिंग्स वगैरह, उसमें आपको एनिमेशन देखने को मिलेगा, जो कि देखने में काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे ब्यूटीफुल दिखाई देता है। सेम एनिमेशन जो कि हम अपने Mi 11X या बाकी डिवाइस में यूज कर पाते हैं, जैसा कि यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। जैसे कि मैं यहाँ पे ओपन करूँ, क्लोज करूँ, यहाँ पे एनिमेशन आ रहा है, इन पे भी है जो एनिमेशन देखने को मिल रहा है और सेम एनिमेशन आपको यहाँ पे भी देखने को मिल रहा है। तो इस तरीके से आप अपने उन डिवाइसेज के अंदर एनिमेशन को एक्टिवेट कर पाओगे जिसमें आपको बाय डिफॉल्ट देखने को नहीं मिलता है या कोई अपडेट आने के बाद वो वापस से क्लोज कर दिया गया है। और रही बात कि भाई आपको ये पसंद नहीं आया या फिर आप है जो कुछ टाइम बाद इसे रिमूव करना चाहते हो, तो सिंपल सा क्या करना है कि आपको अपने मैजिक्स के ऊपर आना है, उसके बाद वापस से आपको मॉड्यूल के ऊपर जाना है और यहाँ पे रिमूव के बटन पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे भी आप इसे ऑफ कर दो। उसके बाद यहाँ पे आके एक बार आपको सिस्टम को रिबूट कर लेना है। रिबूट करने के बाद आपका फ़ोन जब दोबारा रीस्टार्ट होगा ना, आपका मॉड्यूल रिमूव हो जाएगा और आपका जो एनिमेशन था जो इनेबल हुआ था वो फिर से डिसेबल हो जाएगा और बाय डिफ़ॉल्ट आ जाएगा। और ये जो मॉड्यूल है ना भाई, ये मेरे टेलीग्राम पे एक फ्रेंड है जो कि आप देख पा रहे हो, इन्होंने जो मेरे साथ शेयर किया है और मैं आपके साथ वीडियो है जो बना के प्रोवाइड कर रहा हूँ। तो आपके पास कोई ऐसा स्पेशल कुछ मॉड्यूल हो जो कि कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ें ला के देता है फ़ोन के अंदर चेंज करके, तो आप मुझे टेलीग्राम पे शेयर कर सकते हो। तो यहाँ पे हमारा जो फ़ोन ऑन होने वाला है, तो यहाँ पे ऑन हो चुका है। अब वापस हम यहाँ पे अनलॉक करते हैं। अब आप यहाँ पे देखोगे कि जब भी मैं ऐप्स को ओपन एंड क्लोज करता हूँ तो कोई भी एनिमेशन यहाँ पे जो देखने को नहीं मिलता है। और एक चीज़ का और ध्यान देना कि मे बी किसी किसी डिवाइसेज के अंदर जब भी आप इस मॉड्यूल को फ्लैश करोगे या फिर है जो आप यहाँ पे रिमूव करोगे तो आपका जो रूट है ना वो कई बार डिसेबल हो जाएगा। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे अब रूट दिखा रहा है कि नहीं है, जबकि यहाँ पे आप देख सकते हो ये दोनों डिसेबल हो चुका है। तो ये कभी कभी किसी किसी फ़ोन के अंदर देखने को मिलेगा, सभी पे देखने को नहीं मिलेगा। तो ऐसे में जब भी आप मॉड्यूल इंस्टॉल करो या फिर अनइंस्टॉल करो यानी रिमूव करो तो आपका मैजिक्स यानी रूट हट जाता है, तो दोबारा वापस से रूट कर लेना, आपको दिक्कत नहीं आएगी। उम्मीद करता हूँ कि आज का वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। अगर आप एनिमेशन इनेबल करना चाह रहे होगे तो, और पसंद आया है और वर्किंग रहा है और सब कुछ समझ गए हो तो प्लीज़ लाइक करिएगा, और चैनल पर नए हो तो प्लीज़ यार सब्सक्राइब करके अपने दोस्तों का शेयर जरूर करें। मैं मिलता हूँ इसी तरह इंटरेस्टिंग अपडेट के साथ, और हाँ कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ें हो तो शेयर करना ना भूलें टेलीग्राम पे।